फ्री Subscribe कीजिए jawabi baba चैनल को और बेल आइकन को दबाएँ रोज पाएँ ऑसम नॉलेज वीडियोस। तो आज के वीडियो में मैं बात करूंगा multivariate testing के बारे में। लास्ट वीडियो मैंने बनाया था ab testing के बारे में। ab testing एक टाइप है, multivariate is a second type of testing that is done in website world. क्या होती है multivariate testing, इसका क्या यूज़ है और किस तरीके से ये अलग है ab testing से, बात करते हैं इसके बारे में। मेरा नाम है हुसैन, आप देख रहे हैं Jawabibaba चैनल। Let's begin. तो दोस्तों, multivariate testing को आप ab testing से बहुत ज़्यादा अलग मत समझो, इसको बस इस तरीके से समझो कि multivariate testing, जैसा कि नाम से थोड़ा-थोड़ा लगता है, ये ab testing का ये एक एडवांस फॉर्म है जिसमें एक वेब पेज के साथ जब टेस्ट होता है तो उस वेब पेज में जो अलग-अलग डिज़ाइन कंपोनेंट यूज़ होते हैं एक पेज के ऊपर, उन सब कंपोनेंट की इंडिविजुअल परफॉर्मेंस भी मेजर करी जाती है। समझाता हूँ। ab testing के बारे में हमने समझा था कि ab testing वो टेस्टिंग होती है जिसमें एक ही पेज के एक से ज़्यादा वर्जन बनाए जाते हैं और फिर हर वर्जन पे अलग-अलग ट्रैफिक को बकेटाइज करके उसकी परफॉर्मेंस मेजर करते हैं कि कौन सा वर्जन ज़्यादा बेहतर परफॉर्म करता है। ab testing इसलिए कहते हैं क्योंकि ज़्यादातर लोग दो वर्जन बनाते हैं, एक को बोलते हैं ए, दूसरे को बोलते हैं बी। कई बार ज़्यादा भी बना देते हैं तो सी डी भी हो जाता है, लेकिन ज़्यादातर अप टू फोर वर्जन बनाते हैं बेस्ट प्रैक्टिसेस के अंदर। और अगर दो वर्जन ही बनाएं जैसा ज़्यादातर लोग यूज़ करते हैं तो ab testing उसको बोलते हैं, एक का नाम हो गया ए, एक का नाम हो गया बी। Multivariate testing में ये होता है कि जो आपने डिज़ाइन बनाया है, हर वर्जन में जो आपने डिज़ाइन बनाया है उसमें जो आप इंडिविजुअल कंपोनेंट यूज़ कर रहे हो, एक पेज के अंदर डिज़ाइन के अंदर अलग-अलग कंपोनेंट हो सकते हैं। अब मैं वो टेक्निकल जार्गन यूज़ नहीं करूँगा, अदरवाइज़ आपको शायद समझ में ना आए, लेकिन आप ये समझ लो कि एक वेब पेज है तो उसमें कहीं बैनर होगा, कहीं कोई ऊपर की तरफ एक टाइनी बैनर होगा, उसको इंटरस्टिशियल बैनर बोलते हैं, सी टी ए होगा, कौन सी लैंग्वेज आप यूज़ कर रहे हो हेडर में, टाइटल में, ठीक है, अलग-अलग मार्केटिंग कॉपी, अलग-अलग टेक्स्ट आप यूज़ कर सकते हो। तो ये अलग-अलग डिज़ाइन कंपोनेंट जब आप यूज़ कर रहे हो, इनकी इंडिविजुअल परफॉर्मेंस क्या है। लेट से आपने वर्जन ए बनाया है, उसमें आपने एक पर्टिकुलर डिज़ाइन कंपोनेंट यूज़ किया है, वर्जन टू में चेंज बस इतना करा कि बाकी सब कुछ सेम है, लेकिन वही एक, एक design component, same design component में कुछ वर, कुछ पार्ट चेंज कर दिया, टेक्स्ट चेंज कर दिया, कलर चेंज कर दिया, आपने फॉन्ट चेंज कर दिया, एक छोटा सा माइनर सा चेंज कर दिया, राइट। ऐसा आप दूसरे डिज़ाइन कंपोनेंट के साथ भी कर सकते हो, सी टी ए के साथ, अम, अ, अ, उसके बैनर के साथ, कौन सी टेक्स्ट कॉपी यूज़ कर रहे हो, अलग-अलग डिज़ाइन कंपोनेंट के साथ there are n number of changes that you can do. और ये करके जब आप अलग-अलग वेरिएबल्स को टेस्ट कर रहे हो तो इसी को multivariate testing बोलते हैं।
अब ये स्क्रीन पे दिए गए एग्जाम्पल के साथ आपको क्लियर हो सकता है कि यहाँ पर हमने एक ही वेब पेज के अलग अलग चार वर्जन बनाए, लेकिन उन चार वर्जन को हम टेस्ट कर रहे हैं अलग अलग डिज़ाइन कंपोनेंट के साथ कि कोई एक विजेट यूज़ करेंगे तो उसमें कैसा परफॉर्म करता है, आ, उसके साथ कुछ टाइटल चेंज कर देंगे तो उसमें कैसा परफॉर्म करता है। तो इस तरीके से multivariate testing होती है। गोल इसका भी वही है कि कौन सा वर्जन कौन से डिज़ाइन कंपोनेंट के साथ बेस्ट परफॉर्मेंस दे रहा है, बेस्ट कन्वर्जन दे रहा है। आ, इसको जैसा कि मैंने कहा बहुत ज़्यादा अलग मत समझ अलग नहीं समझना चाहिए A/B testing के लिए। आप दोनों ही मेथड्स यूज़ कर सकते हो to arrive at the best performing web asset for you. तो ये थी थोड़ी सी जानकारी multivariate testing के बारे में। इस तरीके के वीडियोस आपको पता है मैं बनाता रहता हूँ। अगर अच्छा था लगा तो लाइक भी कर दीजिए, Subscribe भी कर दीजिए। I will see in the next one. Thank you.